तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बिल्कुल McDonald's स्टाइल चटपटी naan, जिसे बनाने के लिए बिल्कुल कम समय, कम मेहनत और कम सामग्री लगेगी, लेकिन बनेगा बहुत ही स्वादिष्ट। तो चलिए फिर रेसिपी को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें naan का आटा लगाना है। तो मैंने यहाँ पर 1.5 कप मैदा लिया है। अब इसमें हमें थोड़ी सी जगह बना लेनी है और इसमें हमें सबसे पहले डालना है पिसी हुई शक्कर 1 टीस्पून, हाफ टी स्पून से थोड़ा हमने ज़्यादा लिया है बेकिंग पाउडर, 1/4 टीस्पून डालेंगे बेकिंग सोडा, हाफ टी स्पून डालेंगे नमक और ऑयल डालेंगे 2 टेबल स्पून। और दोस्तों ऑयल से ना naan बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफी बनते हैं। अब दोस्तों हमें इसे पहले मिक्स कर लेना है और इसका आटा हमें दही से लगाना है। अगर आपको आटा थोड़ा ड्राई लगे तो आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं। पानी डालकर आपको इसका बिल्कुल सॉफ्ट आटा लगाना है, तभी आपकी naan ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। तो अब हमने आटा लगा लिया है, इसे हमें ढक कर रखना है। तब तक हम इसकी स्टफिंग की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है लगभग 1 टेबल स्पून ऑयल। इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डालना है लगभग 4 से 5 कलियाँ, और इसे थोड़ा सा भून लेना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता। अब डालेंगे कुछ दाने मटर के, शिमला मिर्च, गाजर और लाल शिमला मिर्च। इसे हमें भून लेना है और जैसे ही ये थोड़ा सा फ्राई होगा हमें इसमें डालना है नमक। नमक डालते ही ये सारी चीज़ें जल्दी से पकना स्टार्ट हो जाती है। साथ ही थोड़ा खट्टापन के लिए डालेंगे आमचूर पाउडर और तीखेपन के लिए डालेंगे चिली फ्लेक्स और इसे मिक्स कर लेना है और फिर इसे मैश करना है। दोस्तों McDonalds की जो aloo tikki होती है ना, उसमें कोई इंडियन मसाले नहीं होते, जैसे लाल मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला कुछ भी नहीं होता है। बस यही सारी चीज़ें डालकर वो ये टिक्की बनाते हैं। अब इसमें हमें मैश किया हुआ आलू डालना है। आलू को हमने बॉईल करके मैश करके डाला है और इसे मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद दोस्तों अगर आपको खट्टा या तीखा कम लगे तो आप इसमें एडजस्ट कर सकते हैं और डाल सकते हैं। और ये हूबहू McDonald के टिक्की जैसा ही स्टफिंग जो इसका मसाला है बनकर तैयार हो चुका है। इसे ठंडा होने देना है, तब तक हम बाकी की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर स्लरी बनाने के लिए हमें लेना है 3 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, 3 टेबल स्पून लेना है मैदा और इसमें थोड़ा सा नमक डालकर पानी डालकर इसका एक पतला घोल बनाना है जिसे हम स्लरी कहते हैं। तो अच्छे से मिक्स करना है, इसमें कोई लम्स ना हो। तो ये रेडी है। अब ऑरेंज सॉस बनाते हैं। इसके लिए मैंने 2 चम्मच लिया है मायोनीज, 1 चम्मच लेंगे टमाटो केचप और 1 चम्मच लेंगे शेजवान सॉस और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों आपको जो McDonalds में बर्गर या फिर रोल या रैप में जो ऑरेंज सॉस मिलती है ना, वो होकर तैयार है। देखिए बहुत आसान है इसे बनाना और इससे ही हमारा जो आज ये naan है ना बहुत चटपटा बनेगा।
अब दोस्तों जो स्टफिंग थी वो ठंडी हो चुकी है। अब इसकी हमें टिक्कियाँ बनानी है। तो ये टिक्की आप बर्गर के साथ भी खा सकते हैं, रैप के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन हम नान के साथ खाएंगे। और बड़ी बड़ी पतली पतली टिक्कियाँ बनानी है और इसे हमें इस स्लरी में डिप करके ब्रेड क्रम में इसे कोट करना है। तो दोस्तों ये देखिए इस तरीके से आपको कोट करना है, कोई भी जगह छूटनी नहीं चाहिए, वरना ऑयल में जाते ही ये फटने लगेंगे, आलू बाहर निकल जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखें और अच्छे से इसे कोट करके इसकी टिक्की बनाएं। और इस टिक्की को आप 2 से 3 हफ्ते तक फ्रीज़र में स्टोर भी कर सकते हैं। ये देखिए टिक्की तैयार है। अब इसे फ्राई करेंगे। तो इसे अच्छा करारा होने तक, क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई करना है ताकि खाने में ये बहुत मज़ेदार लगे। तो आप देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका है और बहुत ही करारी मज़ेदार ये टिक्की बन चुकी है। इसी तरीके से हमें बाकी की टिक्कियाँ फ्राई करनी है। दोस्तों ठंड का मौसम है तो ठंड के मौसम में ना ऐसे चटपटे मज़ेदार नाश्ते हो गए या फिर लंच डिनर आप कह सकते हैं, बना कर खाइए, मज़ा आ जाएगा। टिक्कियाँ तैयार है। अब आटे ने भी रेस्ट कर लिया है। आप देख सकते हैं आटा अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। अब हाथों पे थोड़ा सा तेल लगाकर इसमें से एक पेड़ा तोड़ लेना है और इसका परफेक्ट एक बॉल बनाना है। तो आपको अंदर की ओर फोल्ड करते हुए इसका पेड़ा बनाना है ताकि इसमें कोई क्रैक्स ना रहे। अब दोस्तों इसके ऊपर सूखा आटा लगाकर हमें इसे बेलना है, लेकिन हमें इसे ओवल शेप में बेलना है और इसे पतला पतला बेलना है, क्योंकि ये जैसे ही सिकता है ना तो ये थोड़ा फूल जाता है। तो आप देख सकते हैं बहुत आसानी से हम इसे बेल पा रहे हैं। ये सॉफ्ट है, मतलब इसका आटा सॉफ्ट है, लेकिन आप बहुत आसानी से इसे बेल पाते हैं। तो ये देखिए हम अब इसे चेक कर रहे हैं। फोल्ड करने के बाद इसमें टिक्की सेट होती है या नहीं इसे देख लेना है। अगर ये आपको नान छोटा लगे तो आप इसे थोड़ा और बेलें और लंबा बनाएं। अब इसे हमें आयरन के तवे पर डालना है, लेकिन पानी वगैरह नहीं डालना है, कुछ भी नहीं लगाना है नान को। और इसे ढक कर हमें 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाना है। 2 से 3 मिनट में ही देखिए दोस्तों इसके ऊपर किस तरीके से बबल्स आ चुके हैं। अब इसे हमें पलटना है और फिर से इसे 1 से 2 मिनट के लिए पकाना है। ज़्यादा समय नहीं लगता है दोस्तों इस नान को बनाने में, और रियली ये बहुत ही सॉफ्ट नान बनकर तैयार होते हैं। तो ये नान बनकर तैयार है। अब बाकी की चीज़ें असेंबल करते हैं। तो जिस तरफ नान पर ज़्यादा स्पॉट्स दिखाई दे उसी तरफ आपको ये ऑरेंज सॉस लगानी है, क्योंकि जब हम ग्रिल करेंगे ना तो ग्रिल के निशान अच्छे से दिखने चाहिए। तो आपको इसे उल्टा साइड करके इसके ऊपर आप लगाइए ऑरेंज सॉस, फिर टिक्की रखिए और टिक्की के ऊपर भी आपको ये सॉस लगानी है और फिर इसके ऊपर आपको प्याज रखनी है। तो दोस्तों अगर आपको कोई दूसरा सैलेड रखना हो तब भी आप रख सकते हैं, जैसे टमाटर, ककड़ी, लेकिन McDonald में ना बिल्कुल इसी तरीके से इसे बनाया जाता है।
और फिर इसे हम ग्रिल करेंगे। तो इसी तरीके से आपको ये सारे नान रेडी करने हैं। और फिर यहाँ पर सैंडविच मेकर में आपको थोड़ा सा घी या बटर लगाकर ये जो नान है ना उसे अरेंज करना है। अगर आपके पास सैंडविच मेकर नहीं है तो आप ग्रिल पैन में या फिर नॉर्मल नॉनस्टिक तवे पर भी इसे आप सेक सकते हैं, ग्रिल कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर आपको इसके ऊपर भी थोड़ा सा बटर या घी लगाना हो तो लगाइए। 5 मिनट के लिए ग्रिल कीजिए और ये हमारे McDonald's स्टाइल चटपटे नान बनकर तैयार हो चुके हैं और हूबहू ऐसे ही बल्कि उससे भी ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके नान जो है ना बहुत सॉफ्ट होते हैं, लेकिन McDonald's के नान बहुत ही ज़्यादा रबरी होते हैं जिसे खाना थोड़ा मुश्किल लगता है। लेकिन ये फ्रेश फ्रेश चटपटे नान आप घर पर बनाएं, आप बार बार बनाएंगे, ये मेरी गारंटी। रेसिपी अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मुझे कमेंट में बताना ना भूलें कि आपको रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।